अभी हाल ही में जो हमारा पड़ोसी चाइना है, इसने SCO के शासन अध्यक्षों की जो बैठक है, हुई है, उसकी मेजबानी की है। और देखिए, जब इस तरह की कोई बैठक होती है किसी संगठन की, तो उस संगठन से, उस बैठक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाने की पूरी संभावना रहती है। और इसलिए आप लोग क्या किया करिएगा, आप लोग उस संगठन के बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा और जिस देश के द्वारा उसकी बैठक की मेजबानी की गई है उसके बारे में भी एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा। और खासकर उस संगठन के बारे में आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए जिसका भारत सदस्य है, इंडिया मेंबर हो। और हम लोग चाइना की बात करते हैं तो आप देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है, हमारा पड़ोसी चाइना देखने को मिल जाएगा और पूर्वी एशिया में है ये, और इसकी राजधानी बीजिंग आपको देखने को मिल जाएगी। और आप देखेंगे कि इसे आज़ादी कब मिली थी, आपको मालूम है कि 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में ये आज़ाद हुआ था, यानी कि हम लोग 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में हो गए थे और उसके दो साल बाद 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में चाइना आपका आज़ाद हुआ था। और जनसंख्या में सबसे बड़ा राज्य, सबसे बड़ा देश है आपका कौन सा, चाइना। और हमारे देश में सबसे बड़ा जनसंख्या में कौन सा राज्य है ये आप लोग बताइएगा नीचे। भारत जनसंख्या के मामले में दूसरे स्थान पर आता है। और यहाँ का अगर आप लोग क्षेत्रफल देखें ना तो पंचानवे लाख छियानवे हजार नौ सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका चाइना। और यहाँ की अगर जनसंख्या देखें तो लगभग 141 करोड़ आप लोगों को देखने को मिलेगी यहाँ, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ आप देखेंगे तो हमारा जो लद्दाख है, हिमाचल प्रदेश है, उसके बाद आप देखिए कि उत्तराखंड है और सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों से सीमा लगती है हमारी चाइना की। और एक बात याद रखिए, लद्दाख के इस भाग पर आप देखते हैं कि अवैध खनन कब्जा किए हुए है, या अरुणाचल प्रदेश में भी अवैध कब्जा किए हुए है। और कुछ समय पहले यहाँ लद्दाख में हमारे सैनिकों के बीच और चाइना के सैनिकों के बीच झड़प भी हुई थी, जिसमें हमारे बहुत सारे सैनिक शहीद भी हुए थे। संगठन के व्यापार और आर्थिक एजेंडे पर ध्यान केंद्रित करने और SCO के वार्षिक बजट को मंजूरी देने के लिए SCO के शासन अध्यक्षों की बैठक सालाना आयोजित की जाती है। और भारत ने वर्ष 2023 के लिए SCO के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला और 2023 के मध्य में दिल्ली में एक शिखर सम्मेलन में सभी SCO देशों ने के नेताओं की मेजबानी करेगा। और इससे पहले SCO शिखर सम्मेलन 2022 हाल ही में उज्बेकिस्तान के समरकंद में आयोजित हुआ है।
और SCO सदस्य देशों के प्रतिनिधि मंडलों के प्रमुख ने वैश्विक और क्षेत्रीय विकास के प्रमुख मुद्दों पर विचारों का आदान प्रदान किया और SCO के भीतर व्यापार, आर्थिक, सांस्कृतिक और मानवीय सहयोग बढ़ाने के लिए प्राथमिकता वाले कदमों पर चर्चा की है। और भारत ने कहा कि SCO सदस्यों के साथ उसका कुल व्यापार केवल 141 बिलियन अमेरिकी डॉलर का है, जिसके कई गुना बढ़ने की क्षमता भी है। और SCO के देशों के साथ भारत का अधिकांश व्यापार चाइना के साथ है, जो वर्ष 2022 में 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर को पार कर गया। जबकि रूस के साथ अगर आप देखें तो व्यापार 20 बिलियन अमेरिकी डॉलर देखने को मिलेगा। और मध्य एशिया देशों के साथ व्यापार 2 बिलियन अमेरिकी डॉलर से कम है और पाकिस्तान के साथ आप देखेंगे यह लगभग पचास पाँच सौ मिलियन अमेरिकी डॉलर है। और चीन के R B R B R I belt and road initiative पर निशाना साधते हुए भारत ने, जो पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर पीओके के कुछ हिस्से से होकर जाता है। और भारत ने कहा है कनेक्टिविटी परियोजनाओं को सदस्य राज्यों की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करना चाहिए और अंतर्राष्ट्रीय कानून का सम्मान करना चाहिए। जब आप देखिए कि जो पाकिस्तान के कब्जे में है यहाँ का हिस्सा हमारा भारत का, यहाँ से ये गुजरा हुआ है और हमसे पूछा भी नहीं गया है, तो एक तरह से आप देखिए चाइना इसे पाकिस्तान का हिस्सा मानता है, लेकिन ये है हमारा, तो हम लोगों ने इसमें भाग भी नहीं लिया है, हम लोग इसका विरोध भी करते हैं। और भारत ने मध्य एशियाई राज्यों के हितों की केंद्रीयता पर निर्मित SCO क्षेत्र में बेहतर कनेक्टिविटी की आवश्यकता को रेखांकित किया है, जो इस क्षेत्र की आर्थिक क्षमता को बढ़ाएगा, जिससे में चाबहार बंदरगाह और अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन कॉरिडोर सक्षम बन सकते हैं। और भारत ने जलवायु परिवर्तन की चुनौती से लड़ने की अपनी प्रतिबद्धता और इस दिशा में हासिल की गई उपलब्धियों की ओर भी ध्यान आकर्षित किया है। और देखिए जलवायु परिवर्तन से पूरी दुनिया प्रभावित होती है, चाहे वो गरीब देश हो या अमीर देश हो। भारत ने ईरान के चाबहार बंदरगाह और I N S T C के माध्यम से अधिक व्यापार के लिए जोर दिया है और जिसका भारत हिस्सा है। इसका लक्ष्य मध्य एशियाई देशों देशों के साथ द्विपक्षीय व्यापार में सुधार करना है। चाबहार का चाबहार पोर्ट का निर्माण हम लोगों ने ईरान में किया है, ठीक है, ईरान एशिया में ही पड़ता है। और आप देखेंगे कि भारत ने ईरान के चाबहार सुधार की बात की है। बैठक के बाद भारत ने भारत को छोड़कर सभी देशों का नाम लेते हुए एक संयुक्त विज्ञप्ति जारी की गई है और जिसमें यूरेशियन आर्थिक संघ के निर्माण के साथ बेल्ट एंड रोड निर्माण के संरक्षण को बढ़ावा देने के काम सहित बीआरआई के लिए उनके समर्थन की पुष्टि भी की गई है। भारत हमेशा विरोध करता रहा है इसका।
अब इस SCO संगठन के बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। शंघाई सहयोग संगठन के नाम से आप लोग इसे जानते हैं। यह एक स्थायी अंतर सरकारी अंदर अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसे 2001 में बनाया गया था और SCO चार्टर वर्ष 2002 में हस्ताक्षरित किया गया था और वर्ष 2003 में लागू किया गया था। यह एक यूरेशियाई राजनीतिक, आर्थिक और सैन्य संगठन है जिसका लक्ष्य इस क्षेत्र में शांति, सुरक्षा और स्थिरता बनाए रखना है। और इसे उत्तर उत्तर अटलांटिक संधि संगठन के प्रतिकार के रूप में भी देखा जाता है। यह नौ सदस्यीय आर्थिक और सुरक्षा ब्लॉक है और यहाँ सबसे बड़े अंतर क्षेत्रीय क्षेत्रीय अंतर क्षेत्रीय अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में से एक के रूप में उभरा है। और नाटो की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी जानते हैं कि नॉर्थ अटलांटिक जो है ना, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है। और इसकी अगर हम लोग स्थापना की बात करते हैं तो 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। ब्रुसेल्स बेल्जियम में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसमें नाटो में आप देखेंगे 30 सदस्य हैं। कितने? 30 हैं। और अगर हम लोग SCO यानी कि शंघाई सहयोग संगठन की आधिकारिक भाषा की बात करें तो रूसी और चीनी देखने को मिलेगा। और स्थायी निकाय की बात करें तो बीजिंग में SCO का सचिवालय है। ताशकंद में क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना की कार्यकारी समिति है। और अध्यक्षता की बात करें तो अध्यक्षता एक वर्ष पश्चात सदस्य देशों द्वारा रोटेशन के माध्यम से की जाती है। और इसकी उत्पत्ति की अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे 2001 में SCO के गठन से पहले कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और तजाकिस्तान शंघाई फाइव के सदस्य थे। शंघाई फाइव उन्नीस सौ छियानवे सीमाओं के सीमांकन और विसैन्यीकरण वार्ता की एक श्रृंखला से उभरा था और जिसे चार पूर्व सोवियत गणराज्यों ने चीन के साथ सीमाओं पर स्थिरता सुनिश्चित करने के लिए आयोजित किया था। और वर्ष 2001 में संगठन में उज्बेकिस्तान के शामिल होने के बाद शंघाई फाइव नाम बदलकर SCO कर दिया गया था। और भारत और पाकिस्तान इसमें 2017 में शामिल हुए थे। ये भी आप लोग याद रखिएगा, भारत और पाकिस्तान 2017 में इसके SCO के सदस्य बने थे। वर्तमान में कजाकिस्तान हो, चीन हो, किर्गिस्तान हो, रूस हो, तजाकिस्तान हो, उज्बेकिस्तान हो, भारत और पाकिस्तान इसके सदस्य हैं। ईरान 2023 में SCO की का स्थायी सदस्य बनने के लिए तैयार है। वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव परियोजना की बात कर लेते हैं, बी आर आई की परियोजना की। तो आप देखेंगे बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव एक महत्वाकांक्षी परियोजना है जो एशिया, अफ्रीका, यूरोप महाद्वीप में फैले कई देशों के बीच कनेक्टिविटी और सहयोग पर केंद्रित है। बी आर आई लगभग 150 देशों, चीन का दावा है कि में फैला हुआ है। ये चीन दावा करता है कि 150 देशों में फैला हुआ है। 2013 में प्रारंभ इस परियोजना में रोडवेज, Railway, समुद्री बंदरगाह, पावर ग्रिड, तेल और गैस पाइपलाइन संबंधित बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के नेटवर्क का निर्माण शामिल है। और इस परियोजना के दो भाग हैं, silk road in economic belt या चीन को मध्य एशिया, पूर्वी यूरोप, पश्चिमी यूरोप से जोड़ने हेतु भूमि मार्ग है। और 21वीं सदी का समुद्री रेशम मार्ग यह चीन के दक्षिण तट को भूमध्य सागर, अफ्रीका, दक्षिण पूर्व एशिया और मध्य एशिया से जोड़ने हेतु समुद्री मार्ग है।
तो बी आर आई के बारे में भी याद रखिएगा, एस सी ओ के बारे में भी आप लोग याद रखिएगा। और भारत और जो हमारा पड़ोसी पाकिस्तान है ये 2017 में एस सी ओ के सदस्य बने थे। और देखिए पाकिस्तान की बात होती है तो गुजरात हो, राजस्थान हो, पंजाब हो, जम्मू कश्मीर हो, लद्दाख, पाँच राज्यों की सीमा लगती है। उन्नीस सौ सैंतालीस तक हमारा हिस्सा था और उन्नीस सौ सैंतालीस में जब ये अलग हुआ था पाकिस्तान तो बांग्लादेश इसका ही हिस्सा हुआ करता था। लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी और उस समय पाकिस्तान के दो टुकड़े हो गए थे, बांग्लादेश आज़ाद हो गया था। और बांग्लादेश से आप देखिए पश्चिम बंगाल हो, असम हो, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, पाँच राज्यों की सीमा हमारी बांग्लादेश से भी लगती है। तो आप लोग याद रखिएगा, इस तरह की टॉपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी, एक ओवरव्यू रख लिया करिएगा। क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इसीलिए कहता हूँ कि जिस भी एग्जाम की आप लोग तैयारी करें उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर और सिलेबस आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, उनका मूल्यांकन करिएगा, तो मुझे लगता है और बेहतर आप लोग समझ पाएंगे। ठीक है।